नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि सूर्य देव को अर्घ्य देने का सही तरीका क्या है। आपको सूर्यदेव को अर्घ्य देने के लिए कौन से बर्तन का प्रयोग करना है, किस पात्र से आपको सूर्यदेव को अर्घ्य देना है और अर्घ्य देने के लोटे में कौन-कौन सी वस्तुएं सामग्री मिलानी है ताकि आपको ज़्यादा पुण्य फल की प्राप्ति हो। साथ ही सूर्य मंत्र कौन सी मंत्र, साथ ही साथ हम बताएंगे कि सूर्यदेव को अर्घ्य देते समय कौन से मंत्रों का जाप करना चाहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं सूर्यदेव को अर्घ्य देने का फ़ायदा क्या-क्या है। सूर्यदेव को सर्वश्रेष्ठ देवता माना जाता है। रोजाना सूर्य को अर्घ्य देने से एनर्जी का एहसास, रोगों का नाश और आयु और सुख में वृद्धि होती है। इसलिए ज़्यादातर लोग नहा धोकर सूर्य को अर्घ्य देते हैं। माना जाता है कि अगर सूर्य को जल अर्पित करते समय लोटे में कुछ चीज़ों को मिला लिया जाए तो सूर्यदेव उसे लाख गुना करके लौटाते हैं। ऐसा माना जाता है कि सूर्य को रोजाना जल चढ़ाने से ना केवल आपको शांति मिलती है बल्कि आपकी हेल्थ भी ठीक रहती है। सूर्यदेव को जल चढ़ाते समय आपको ध्यान रखना है कि तांबे के ही बर्तन से जल चढ़ाना है। सूर्यदेव को अर्घ्य देने के लिए तांबे के लोटे का ही इस्तेमाल करें। तांबे को हम सूर्य से जोड़ते हैं। अगर तांबे के बर्तन में सूर्य को जल अर्पित करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि सूर्य को अर्घ्य देते समय जो जल गिरता है वह तुलसी के पौधे में गिरे तो बेहतर होगा। उसे पैरों से टच उस पानी को नहीं होना चाहिए। इसलिए बेहतर होगा कि आप कोई गमला वहाँ पे रखें। अगर तुलसी का गमला नहीं है तो कोई गमला या कोई बर्तन रखें और उसमें अर्घ्य देते समय उसी में वो पानी गिरना चाहिए। इसके साथ ही अर्घ्य देने वाले लोटे में पानी के साथ हम चावल के कुछ दाने, रोली, अगर आपके पास लाल फूल है तो लाल फूल ज़रूर मिलाएं। और साथ ही सूर्यदेव का मंत्र होता है वो मैं स्क्रीन पे दे रही हूँ, उन मंत्रों का उच्चारण अवश्य करें। आपको सूर्यदेव का मंत्र नहीं आता है तो आप गायत्री मंत्र भी बोल सकती हैं, क्योंकि यह मंत्र भी सूर्य के लिए ही होता है। अगर हार्ट पेशेंट यह रोज़ाना पढ़ेंगे तो उनकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। अब चलिए जानते हैं सूर्यदेव को अर्घ्य देने की विधि क्या है। तो सूर्यदेव को जल चढ़ाने का सबसे पहला नियम यह है कि उनके दिखने के एक घंटे के अंदर आपको अर्घ्य देना है, या फिर यह समय सुबह आठ बजे तक का ही है। नियमित क्रियाओं से मुक्त होकर और स्नान करने के बाद ही ऐसा किया जाना चाहिए। सूर्य को जल देते समय आपका मुख पूर्व दिशा की ओर ही होना चाहिए। अगर कभी पूर्व दिशा की ओर सूर्य नजर ना आए तब ऐसी स्थिति में उसी दिशा की ओर मुख करके ही जल से अर्घ्य दें।
सूर्य को जल देते समय आप उसमें पुष्प अक्षत मिला सकते हैं और रोली भी मिला सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। साथ ही साथ अगर आप सूर्य मंत्र का जाप भी करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। लाल वस्त्र पहन के अगर संभव हो तो सूर्यदेव को जल से अर्घ देना चाहिए, ये ज़्यादा प्रभावी माना जाता है। सूर्यदेव को अर्घ देने के बाद धूप अगरबत्ती से पूजा अवश्य करनी चाहिए। अर्घ देते समय हाथ, आपके जो दोनों हाथ हैं वो सिर से ऊपर होने चाहिए। ऐसा करने से सूर्य की सातों किरणें शरीर पे पड़ती है। सूर्यदेव को जल अर्पित करने से नवग्रह की कृपा रहती है। इसके बाद आपको तीन परिक्रमा करना है। मान्यता है कि यदि आप सूर्य की कृपा चाहते हैं तो और जीवन और कामकाज में आने वाली बाधाओं को दूर करना चाहते हैं तो आप प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ्य दें। किसी भी व्यक्ति की कुंडली में मौजूद सूर्य ग्रह को पिता या ज्येष्ठ का दर्जा दिया जाता है। जिस जातक की कुंडली में सूर्य की स्थिति सही ना हो, उसका ताप अधिक हो, तो उसे सूर्य देव को जल चढ़ाने की सलाह दी जाती है। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.